जिला विजनोर उत्तर प्रदेश का एक गाउं है लाल बाग यहां गुरुदास अपने परिवार के साथ रहता था परिवार में पती पत्नी के अलावा इनके दो बच्चे थे दोनों बच्चों में उनकी बेटी अमीता बड़ी थी उसकी उम्र 17 साल की थी वहां गुरुदास की चहेती थी गुरुदास उसे बेहत प्यार करते थे 21 दिसंबर 2017 के जिन गुरुदास घर में नहीं था सुबह 19 बजे के करीब अमीता ने अपनी मा सुक्विंदर कौर से कुछ देर में वापस आने का कहकर बाहर कहीं चली गई मा ने भी लापरवाही से सहमती दे दी बाहर चाकर अमीता को तीन गंटे हो चुके थे लेकिन वहां घर नहीं आई इस बात से सुक्विंदर चिंदित हुई तब उसने बेटी अमीता को फोन लगाया किन्तु बार-बार फोन लगाने पर भी उसका फोन सुई-चौक बता रहा था इस बात से परेशान होकर सुक्विंदर ने अपने पती गुरुदास को फोन कर सारी बात बताई इस खबर को सुनकर गुरुदास भी घबरा गया और फोरन घर आया इदर सुखबिंदर ने अपने पोते 22 वरसे कमल जीत को अमीता का पता करने के लिए गाओं में भेजा। कमल जीत ने भी अंकीता को ढूरने की कोशिश की मगर कुछ पता नहीं चलने पर वापस लोट आया। शाम हो गई लेकिन अमीता वापस नहीं लोटी। पूरे गाओं में हलकंप मच गया। सुखबिंदर और गुरुदास का रो रोकर बुरा हाल हो रहा था। आखिर रात आट बजे गुरुदास अपने पोते कमल जीत और कुछ गाओं वालों के साथ धाना रहर पहुँचे। और वहां के धाना प्रभारी सुभास सिह को अपनी 17 वर्षिय बेटी के लापता होने की जानकरी दी। गुम सुदगी की रिपोर्ट दर्च कराने के बाद सभी अपने घर वापस लोट आए। अगले दिन 22 दिसंबर 2017 की सुभा जीम कारवेट नेशनल पार्क बॉर्डर पर पुलिस को किसी अग्यात यूति की लाश मिलती है। लाश पूरी तरह नीली पड़ चुकी थी। ऐसा लग रहा था कि उसने जहर खाकर आत्मत्या की थी। तभी थाना प्रभारी को गुरुदास की बेटी के लापता होने की बात याद आती है। तब वहाँ गुरुदास को गटना स्थल पर बुलाते हैं। गुरुदास लाश को देखकर दाहरे मार कर रोने लगता है। वहाँ लाश अमीता की ही थी। गुरुदास जब थोड़ा सामाने हो जाता है तो पुलिस उससे पूछताच करती है कि अमीता ने आत्मत्या क्यों की। लेकिन गुरुदास खुद हैरान थे कि उनकी बेटी को कोई परिशानी नहीं थी तो फिर उसने आत्मत्या क्यों कर ली थी। अतहा गुरुदास के पास पुलिस को देने के लिए कोई जवाब न था। लाश को पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया गया। पुलिस को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर कैसे सच का पता लगाया जाए। कहीं से कोई सुराग नहीं मिल रहा था। कुछ ऐसा ही हाल अमिता के परिवार का भी था। दो दिनों के बाद अमिता की चौका देने वाली पोश्ट मार्टम रिपोर्ट आई। जिससे पता लगा कि मृति का अमिता चार महिने की गर्भ वती थी। यहां से घटना में नया मोड आ गया। अब मामला प्रेम संबंद का लग रहा था। अब पुलिस को शक था कि यह हत्या अमिता के प्रेमी ने चुटकारा पाने के लिए कर दी होगी। या फिर अमिता के परिवार वालों ने ही बदनामी के डर से उसे मार दिया हो। पुलिस ने जब गुर रोसा ही नहीं हो रहा था। पुलिस ने उससे पूछा कि क्या अमिता से किसी का संबंद था। गुरुदास ने बताया कि इस बारे में उसे कुछ पता नहीं है। चार दिन बीच चुके थे। लेकिन अमिता की हत्या की गुत्ती सुलज नहीं पा रही थी। पुलिस ने आरवेट नेशनल पार्की की तरफ जाते देखा गया था यहाँ एक खास ख़बर थी पुलिस के लिए पुलिस ने फोरण लाल बाग से कमल जीत को गिरफतार कर लिया वहाँ घर छोड़कर भागने की फिराक में था पुलिस की सकती से कमल जीत तूट गया और उसने कबूल कर लिए मुझे मजबूरन उसे मारना पड़ा था उसने पुलिस को सारी कहानी सुनाई अमीता कमल जीत की सगीब हुआ थी अमीता 17 साल की थी और कमल जीत 22 साल का एक ही परिवार होने की वज़ा से वे एक ही छत के नीचे रहते थे एक दिन बरामदे के दरवाजे को भेड़कर अमीता नहने गई उसने अंदर से सिटकनी नहीं लगाई थी उसी समय कमल जीत किसी काम से वहां आया और अपनी धुन में दरवाजा खोल कर धर धराता हुआ आंगन में दाखिल हुआ अमीता उसे देखकर हड़ बढ़ा गई और गीले कपड़ों से अपने आपको ढखने ल अंदे कमल जीत को इस बात का भी एहसास ना था कि अमीता उसकी बुआ है अब उसने अमीता पर डोरे डालना शुरू कर दिया था कमल जीत केवल अमीता का जिस्म पाना चाहता था इसके लिए उसने जूटे प्यार का नाटक शुरू कर दिया था धीरे धीरे उसने अमीता क फिसलते देर नहीं लगी, वहाँ भी कमल जीत से बेहत प्यार करने लगी और उसे अपना तन्मन सोब दिया था, घर में कोई उन पर शक नहीं करता था, वहाँ परिवार वालों से नजरे बचा कर लगातार एक दूसरे से मिलते थे, इसका नतीज़ा ये हुआ कि अमीता होने का थूथू करेगा, तब उसने ये बात कमल जीत को बताई, कमल जीत भी घबरा गया था, अमीता ने कहा कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए, कमल जीत ने समाज में बदनामी होने की बात कहकर, शादी से इनकार कर दिया, लेकिन अमीता शादी करने को लेकर अड़ी र उंगली नहीं उठा पाएगा योजना के मताबिक कमल जीत 20 दिसंबर 2017 को बाजार से कीट नाशक दवा खरिद लाया अगले दिन अमीता को पहला फुसला कर जिम कारवेट नेशनल पार्क ले गया उनने जाते हुए मोहले के कई लोगों ने देखा था पार्क पहुँचकर मौ पहले ही चालाकी से पहले अमीता को जहर पिला दिया बाद में जब अमीता ने उससे भी जहर पीने को कहा तो वहाँ फिलमी विलेन की तरह मुस्कराता हुआ बोला मेरी प्यारी बुआ तुम अभी तक मेरी चाल नहीं समझ पाई ये सब मैंने तुम से छुटकारा पाने के लिए किया था अब तुम मर जाओ मैं नहीं मरना चाहता अमीता पर जहर हाबी हो चुका था उसका सरीर बेजान हो रहा था तब ही कमल जीत ने अमीता के गले से लिप्टे हुए दुपटे से उसका गला भोट कर उसे मार डाला था कमल जीत अब सलाकों के पीछे था कमल जीत अमीता का पहला प्यार था कम उमर की वज़ा से वहा कमल जीत की नियत नहीं भाब सकी थी वहा कमल जीत से बेहत प्यार करती थी और इसी प्यार की कीमत उसने अपनी जिनगी गवा कर चुकाई थी इसी के साथ आज की कहानी यहीं खत होती है अंत में दोस्तो हमारा मकसद आपका मनरंजन करना नहीं आपको जुर्म के प्रति जागरुक करने का है अगर आपको हमारा यहाँ प्रियास पसंद है तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी अमुल राय जरूर दें